नफरत की लाठी तोड़ो, लालच का खंजर फेंको, जिद के पीछे मत दौड़ो, तुम प्रेम के पंछी हो देश प्रेमियों, आपस में प्रेम करो देश प्रेमियों। सोचो ये धरती हम सब की माता है, सोचो आपस में क्या अपना नाता है। हम आपस में लड़ बैठे तो देश को कौन संभालेगा, कोई बाहर वाला अपने घर से हमें भगाएगा। दीवानों गौर करो मेरे देश प्रेमियों, आपस में प्रेम करो देश प्रेमियों। जय हिंद, जय भारत। डियर स्टूडेंट्स, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल DJ SIR पर। आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं इतिहास के महत्वपूर्ण प्रश्न के बारे में, और यह महत्वपूर्ण जो प्रश्न है आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है और पूछने के इस प्रश्न की पूरी की पूरी संभावना बनी हुई है। और प्री बोर्ड में भी, आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में और साथ ही साथ आपको बहुविकल्पी में भी देखने को अति लघु में भी ये प्रश्न मिल सकता है, इसलिए इस प्रश्न पर हम लोग बात करने वाले हैं। यहाँ पर डियर स्टूडेंट्स पूर्व लिख दिया गया है, पूर्ण बना लीजिएगा आप लोग। आइए प्रश्न को स्टार्ट करते हैं हम लोग। मुगल साम्राज्य के पतन के कारण का वर्णन कीजिए। यदि आपसे लघुत्तरीय पूछता है या अति लघु पूछता है तो आप कैसे लिखेंगे? देखिए यहाँ पर अगर अगर आप दीर्घ में भी ये पूछता है तब भी आप इसको लिख सकते हैं। मैं इस प्रकार से इसका आपका तैयारी कराऊंगा। अति लघु, ठीक है, लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय, तीनों में आपका ये काम दे जाएगा वीडियो, इसलिए वीडियो में मैं अंत तक बने रहिएगा, जो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर हम लोग इतिहास में जो होता है वो जानते ही हैं, गड़े हुए मुर्दे को उखाड़ने की बात होती है। तो मुगल साम्राज्य के पतन के कारण तो बहुत से हैं। आइए कुछ महत्वपूर्ण कारणों को हम लोग देखते हैं। देखिए पहली जो इसमें देखिए पॉइंट निकल कर आता है, अगर आपको लघु अति लघु पूछता है तो आप इतना पॉइंट लिख देंगे तब वही रहेगा, उसके अंदर मैटर लिखने की जरूरत आपको नहीं है। लेकिन अगर बोर्ड एग्जामिनेशन आप लिखते हैं तो आपको अंदर मैटर लिखना, अगर दीर्घ उत्तरीय लिखना होगा तो आपको अंदर भी मटेरियल लिखना पड़ेगा। देखिए पहली जो बात आती है, इस्लाम धर्म के सिद्धांतों पर आधारित धर्म प्रभावित राज्य। देखिए यहाँ पर देखिए मुख्य रूप से देखिए क्या हुआ था, अगर अकबर के अलावा देखा जाए और सम्राट जितने भी थे मुगल साल मुगल काल में, तो वहाँ पर देखा जाए तो उनके शासन में जो हिंदू मुस्लिम एकता का अभाव था और वहाँ पर मुख्य रूप से जो था वो दमन करने की बात थी, हिंदुत्व का दमन किया गया। वो जो उनके उत्तराधिकारी थे उन्होंने ऐसा ही कार्य किया। तो यहाँ पर देखिए इस इस रूप से क्या होता है, और जाते हैं कहीं पर भी सर्वधर्म समभाव की बात जब होती है वहाँ पर तो जाहिर सी बात है कि वो पतन की ओर तो निश्चित जाना ही स्वाभाविक था यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर क्या है, जो जितना कार्य सम्राट अकबर ने किया उसके पूर्व के और उसके बाद के शासक जो थे वो नहीं कर पाए, जो कहीं ना कहीं से धीरे धीरे मुगल साम्राज्य के पतन के कारणों में प्रभाव कन्वर्ट हो गए वो।
दूसरा देखिए क्या है, दक्षिण के निरंतर युद्धों का पतन में योगदान। देखिए दक्षिण के जो यानी भारत का जो है दक्षिणी, दक्षिण भारत की जब हम लोग बात करते हैं, जैसे साउथ मूवी आप देखते होंगे तो दक्षिण के दक्षिण भारत की बात हो रही है, तो दक्षिण के निरंतर युद्धों का पतन में योगदान। देखिए दक्षिण विजय प्राप्त करने के लिए मुगलों ने अपार धन संपत्ति खर्च किया हुआ था। उनके असंख्य सैनिक जो थे वो, वो उनकी उनकी मौत हो गई, समाप्त हो गए वो लोग, लेकिन वो लोग दक्षिण भारत को जीतने में सफलता उनको नहीं प्राप्त हो पाई। तो देखिए इतना धन संपदा वैभव जो, जो होता है, जैसे हम लोग अगर भारतवर्ष के बारे में बात करें वर्तमान में, तो देखिए जो हम लोग का जम्मू कश्मीर राज्य है तो वहाँ पर देखिए स्वाभिमान की लड़ाई है, और वहाँ पर देखिए इतने बहुत पैसे हम लोग के भारत देश के बहुत पैसे वहाँ पर खर्च होते हैं। अगर देखा जाए एक राज्य को और उससे जम्मू कश्मीर को संभालने में जितना हम लोग का पैसा खर्च होता है, उससे दो तीन राज्य, चार पाँच राज्य आपके आसानी से चल सकते थे। लेकिन यह सम्मान और जीत की लड़ाई है, ठीक है। और देश को ना झुकाने, ना झुकने की बात, देश हमेशा जो हम लोग का गौरवान्वित था, गौरवान्वित पहले भी था, है और रहेगा भी। देखिए तो दक्षिण के निरंतर युद्धों से क्या है, पतन की ओर नहीं, मुगल साम्राज्य को हमेशा मात मिल जाता था। दक्षिण भारत से वो क्या किए, नहीं जीत पाए थे। और उसमें देखिए मुख्य रूप से जो बाद में मराठा शक्ति निकल कर उभरी हुई थी, तो वो भी कहीं ना कहीं से मुख्य रूप से जिम्मेदार बनी। तीसरी देखिए इसमें जो महत्वपूर्ण बातें निकल कर आती है, पारिवारिक कलह एवं आंतरिक अशांति। पारिवारिक कलह का मतलब देखा जाए तो उन कलह क्लेश क्या होता है? कलह का मतलब होता है एक ही परिवार के अंदर, जैसे भाई भाई में आपस में लड़ते हैं, भाई बहन से आपस में, घर के अंदर जो होता है वो लड़ाई झगड़े मारपीट वगैरह, तो उसे हम लोग कलह बोलते हैं। और जब हमारे घर से आपके घर से लड़ाई होगी, बाहर के घर से लड़ाई होगी, बगल वाले घर से, पड़ोसी घर से लड़ाई होती है, तो उसे क्लेश कहते हैं। तो कलह और क्लेश देखिए बहुत खतरनाक चीज़ होती है। क्लेश से तो आप कभी कभी बच भी जाएंगे, लेकिन कलह जो होता है वो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होता है। तो पारिवारिक कलह एवं आंतरिक अशांति थी कहीं ना कहीं देखा जाए मुगल साम्राज्य में, जो उसे उसके पतन कारणों में निकल कर सामने आई। तो यानी पतन के कारणों में देखिए मुख्य रूप से जो तीसरा पॉइंट भी है, पारिवारिक कलह एवं आंतरिक अशांति, यह भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। चौथी देखिए डियर स्टूडेंट जो उसमें पॉइंट आता है, मराठों की छापामार युद्ध एवं शक्ति का उत्कर्ष, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप देखेंगे कि जो शिवाजी के मराठा जो छत्रपति जो राजा थे जिनका नाम शिवाजी था, तो उनके शासनकाल में देखा जाए तो ये बहुत चर्चित नाम है, ये छापामार युद्ध नीति। तो छापामार युद्ध जो प्रणाली लोग लाए थे, तो इससे इनकी शक्ति का उत्कर्ष हुआ, मराठा शक्ति का, और वो लोग अपने विजय को, अपने साम्राज्य को स्थापित करने में कहीं ना कहीं से कामयाब हो गए। ये चौथी पॉइंट आपकी हो जाएगी। पांचवी देखिए डियर स्टूडेंट जो इसमें महत्वपूर्ण बात आती है, दरबारी षड्यंत्र एवं परिवार तथा सरदारों का विश्वासघात। तो जाहिर सी बात है, देखिए विश्वासघात बहुत खतरनाक चीज़ होती है, तो ये भी कहीं ना कहीं से देखा जाए तो यहाँ पर कई बातें निकल कर आई। अब अकबर जैसे महान सम्राट के देखिए शासनकाल में भी उसका पुत्र जो सलीम था, जिसे जहांगीर बाद में नाम उसका पड़ा, तो वो भी विद्रोही हो गया था। तो ऐसे देखा जाए तो कई प्रकार से जो बातें निकल कर आती हैं ना, तो दरबारी षड्यंत्र के जो होते हैं, षड्यंत्र से जानते हैं कि बड़े बड़े राजाओं महाराजाओं का साम्राज्य तक समाप्त कर दिया जाता है, और सरदारों का विश्वासघात भी कहीं ना कहीं सामने आया, जो मुगल साम्राज्य के पतन का कारण बना। छठवीं देखिए जो महत्वपूर्ण बात है, साम्राज्य का विशाल क्षेत्रफल। साम्राज्य का क्षेत्रफल बहुत काफ़ी विस्तार हो गया था, विस्तारित रूप में मुगल साम्राज्य फैल चुका था।
तो जाहिर सी बात है, जब सत्ता आपकी शासन, जब आपका क्षेत्रफल बढ़ेगा तो आपको बुद्धि विवेक भी बढ़ाना पड़ेगा। आपको हर क्षेत्रों की जानकारी होनी चाहिए। जो भी सम्राट बने वो कुशल शासक हो, प्रबंधन करता हो, उसके पास पूरा योग्यता हो। लेकिन देखा जाए तो अकबर के अतिरिक्त देखा जाए तो सभी सम्राट इस विशाल साम्राज्य पर अधिक सफल नहीं हो पाए, जो कहीं ना कहीं से वो पतन की ओर चले गए। ठीक है, छह सातवां देखा जाए इसमें देखिए उत्तराधिकार नियम का भी इसमें अभाव देखने को मिला है। यहाँ अभाव रहेगा, उत्तराधिकार नियम का अभाव रहेगा। ठीक है, संबंधित एक ये बात की कि उत्तराधिकारी कोई स्पष्ट और निश्चित कोई नियम नहीं रहता था। कभी देखेंगे बड़ा लड़का जो था वो राजा बना कभी तीसरे लड़के को, कभी चौथे लड़के को, मतलब मनमानी तरीके से कभी पहली रानी के लड़के को नहीं दूसरे रानी के लड़के को बना तो ये मनाम मानी तरीके से जो थी उत्तराधिकार नियम का अभाव था। कोई एक निश्चित पैटर्न नहीं बनाया था, एक निश्चित व्यवस्था नहीं बनाई गई थी, नहीं वास्तव में ये रहे तो ये राजा बनेंगे, इनके बाद ये आएंगे। तो ये व्यवस्थाएं जो उसके लिए घरेलू युद्ध कारण बन गई। और देखा जाएगा तो भाइयों के मध्य सिंहासन को प्राप्त करने के लिए रक्तपात हुआ। देखेंगे बहुत अराजकता यहाँ पर देखी गई है, उसी को मैंने बताया गया था कलह के रूप में, जो मैंने बताया था आपको पहले भी। साथ में देखिए इसमें जो महत्वपूर्ण बात आती है, शासन प्रबंधन की अकुशल व्यवस्था। शासन प्रबंधन की अकुशल व्यवस्था का मतलब हो गया निरंकुश देखिए राज व्यवस्था को स्थापित तो करना चाहते थे ही, लेकिन इनके जो प्रबंधन की व्यवस्था जो थी इनको बहुत विशेष कोई वहाँ की जानकारी या ज्ञान जो क्षेत्र में लोग राज कर रहे थे तो वहाँ की जानकारी पूरी तरीके से नहीं थी। जो सूबेदार थे और सरकार लोग थे ना, वो उनको पूरी तरीके से अधिकार प्रदान कर देगी, सूबेदार जो करेंगे वही होगा, या फौजदारी दीवानी जो मुकदमे होंगे वो जो लोग करते हैं वही करेंगे। उसमें ज़्यादा जो राजा वगैरह थे वो अपने बढ़ चढ़ कर उसमें सम्मिलित नहीं होते थे, जो कि उनकी अकुशल व्यवस्था को रिप्रेजेंट करते हैं। अव्यवस्था उनकी जो थी अकुशल व्यवस्था थी। दस नौवां देखा जाए देसी राजाओं का विरोध, यानी देसी राजाओं देखिए क्या है जो मराठाओं मराठाओं में देखा जाए मुख्य रूप से स्वीकार के उत्तरकालीन में देखा जाए तो ये देखिए वो कई प्रकार के देखिए राजपूत वगैरह जैसे हो गए, जब मराठा विरोध किए तो राजपूत वगैरह जो हो गए, सिख हो गए, अवध के नवाब हो गए, रुहेलो जो ऐसे हो गए, तो वो लोगों ने भी अपना धीरे धीरे मुगलों से पल्ला झाड़ने लगा या उनसे धीरे धीरे वाद विवाद यहाँ पर स्टार्ट हो गया। और वो लोग जान गए कि अब हम लोग भी ऐसी बात नहीं है कि हम लोग मुगल साम्राज्य को समाप्त नहीं कर सकते या इसके पतन को हिला नहीं सकते। तो इस प्रकार से देसी राजाओं जो थे वो लोग भी आंतरिक रूप से प्रेरित हुए थे। किससे? जो मराठा साम्राज्य के तहत में आकर, तो मराठा साम्राज्य के सानिध्य में आकर, मतलब कि ये चीज़ जब ये कर सकते तो हम लोग क्यों नहीं कर सकते हैं। तो प्रेरणा के रूप में भी देखिए काम किया गया, तो वहाँ पर ये भी कहीं ना कहीं से चीज़ बना जो कि मुगल साम्राज्य के पतन में प्रमुख कारणों में एक रहा है। दसवीं देखिए इसमें जो महत्वपूर्ण बात है विदेशी आक्रमण का दुष्प्रभाव। देखिए यहाँ पर जो युद्ध हुए हैं इसमें देखिए महत्वपूर्ण बातें रही हैं, कई ठो जो युद्ध हुए हैं आपके नादिर शाह के युद्ध जो हुए, अहमद शाह अब्दाली के युद्ध हुए, सत्रह सौ उनतालीस और इकसठ वाले युद्ध, तो ये सभी जो मुगल सम्राट और उसकी शक्तियों को नष्ट करने वाले ये युद्ध थे। ठीक, ये जब ये चीज़ें जो प्रभावित की थी वहाँ पर, जो नौवीं दसवीं बात है। ग्यारहवीं बात देखिए क्या, अंग्रेजों का उत्कर्ष। उधर देखिए अठारह सौ सत्तावन की जब क्रांति का दमन हुआ तो देखिए बहादुर शाह द्वितीय द्वितीय का नाम आपने सुना होगा ना, तो अंतिम मुगल सम्राट के रूप में उसी का नाम सुनने को देखा जाता है कि बहादुर शाह जफर जो द्वितीय था उसे कैद करके रंगून भेज दिया गया था, जेल में रंगून भेज दिया गया। वह, वहीं पर इस विशाल साम्राज्य के अंतिम सम्राट का परलोकवास हो गया। वहीं पर देखा जाए तो ये समाप्त भी हो गया रंगून में ही बहादुर शाह द्वितीय, बहादुर शाह जफर द्वितीय। तो देखिए ये इंपॉर्टेंट बात थी, यानी अंग्रेजों का उत्कर्ष भी कहीं ना कहीं से कारण बना। देखिए इसमें डियर स्टूडेंट जो बारहवीं महत्वपूर्ण बात आती है, औरंगजेब का संदेश, संदेहशील एवं अविश्वासी चरित्र। देखिए औरंगजेब बड़ा ही ये संदेहशील व्यक्ति था और साथ ही साथ अविश्वासी भी था। देखिए मुख्य रूप से अगर बात करें देखिए तो कट्टर सुन्नी मुसलमान के रूप में याद किया जाता है औरंगजेब की जब भी बात आती है। और उसके बाद देखिए सिया संप्रदाय से भी इस व्यक्ति की ज़्यादा बनती नहीं थी, ये भी कहीं ना कहीं देखिए महत्वपूर्ण कारणों में निकल कर सामने आए। और यहाँ पर देखिए मैंने पॉइंट के रूप में यूज़ भी किया हुआ है आपका बारहवें के बाद तेरहवां जो पॉइंट आप देख रहे हैं, शिया मुसलमानों एवं सैयद भाइयों का तिरस्कार। तो शिया बंधु जो थे और जो कौन जो सैयद भाइयों को देखा जाए तो इसने तिरस्कार कर दिया था, जो कहीं ना कहीं से इसके पराजय के कारणों में वो भी शामिल किए जाते हैं। चौदहवीं देखिए जो महत्वपूर्ण मतलब पतन की बात करती है, मुगल समाज के पतन के कारणों में ये भी एक महत्वपूर्ण टॉपिक हो जाएगी। औरंगजेब की दक्षिण की नीति। देखिए औरंगजेब की दक्षिण की नीति का मतलब उसने सारी शक्ति जो दक्षिण विजय में विजय में प्राप्त करने में लगा दी, लेकिन उसका जो ये विजय था वो पराजय में कन्वर्ट हो गया। और ये कहीं ना कहीं से सबसे बड़ा नुकसान था, क्योंकि उसने बहुत ज़्यादा इसमें सेनाओं का खर्च किया, बहुत ज़्यादा पैसों को उसने समाप्त किया इसमें। तो इसकी वजह से देखिए अंग्रेजों की दक्षिण नीति जो थी, औरंगजेब की दक्षिण नीति, यह भी बहुत ही कहीं ना कहीं से पतन के कारणों में एक है, मुगल साम्राज्य के पतन के कारणों में महत्वपूर्ण है। पाँचवीं देखिए पंद्रहवीं जो इसमें महत्वपूर्ण बात आती है, औरंगजेब की इस्लाम धर्म में आस्था तथा कट्टरता। देखिए यहाँ पर बात होती है धर्म की, तो धर्म को बताया गया, पहले भी मैंने आपको बता रखा है कि धर्म का मतलब ये होता है जो धारण करने योग्य हो वही धर्म है। और किसी धर्म को नीचा दिखाकर अपने धर्म का बखान करना ये तो सबसे बड़ा धर्म है। इसका मतलब दूसरे धर्म का आप अगर रिस्पेक्ट नहीं कर सकते तो अगर अपने भाई जाहिर सी बात है, जो अपने स्वाभाविक अपने धर्म की अगर बात करेगा अच्छे से तो वो दूसरे धर्म का भी आदर। धर्म के बारे में एक ही डेफिनेशन अच्छी सी है, आप अपने धर्म से खूब प्रेम करिए, स्नेह करिए, पूरी आस्था दिखाइए, लेकिन दूसरे धर्म की इज्जत करिए। बस यही छोटा सा एकदम डिफिनेशन है, और जो धारण करने योग्य है वही धर्म है। इस बात को भी याद रखिए। ये मेरे तरफ से थोड़ा एक्सटर्नल ज्ञान है, इसको आप लोग रखिएगा अपने पास। सभी लोगों के लिए यूजफुल चीज़ें, काम देने वाली चीज़ें हैं और अच्छी चीज़ें हैं। सर्वधर्म से बेहतर कुछ नहीं है, और सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे तन्तु निरामयाः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःख भाग् भवेत्। इसी आस्था से लोगों को रहना चाहिए, मिलजुल कर सद्भाव से रहना चाहिए, और मानव धर्म से बड़ा कोई धर्म नहीं होता है, ये तो आप सभी लोग भी जानते हैं अच्छे से। तो डियर स्टूडेंट्स देखिए पंद्रहवीं जो बात थी औरंगजेब की इस्लाम धर्म में आस्था तथा कट्टरता। आस्था अच्छी चीज़ है मगर कट्टरता अच्छी चीज़ नहीं है।
तो उसने देखिए यहाँ पर क्या किया हुआ है कि जो उसने शिया मुसलमानों पर अपने तरीके से मनमानी करने का कार्य किए, सैयद भाइयों पर जो अत्याचार करने का कार्य किया और उसके साथ ही साथ जो हिंदुओं पर किया किया गया, तो ये कहीं ना कहीं से दुष्परिणाम निकल कर आए जो उल्टा साम्राज्य विरोधी भावनाओं को प्रेरित कर दिए। मतलब देखा जाए तो तुरंत उल्टा उसी के ऊपर ये दुष्प्रभाव देखने को पड़ा गया। यानी देखा गया तो धीरे धीरे यहाँ से फिर मुगल साम्राज्य और पतन की ओर अपने धीरे धीरे चला गया। यानी यहीं पर देखा चरम सीमा पर था अपने, और यहीं से फिर वो धड़ाम से ऐसे गिरा कि किसी को पता भी नहीं चल पाया कि जो 200-300 सालों से राज कर रहे थे वो अचानक गायब कहाँ हो गए, विलुप्त कहाँ हो गए। तो कहीं ना कहीं से इसकी नीति जो थी वो बहुत ही उचित नहीं थी। तो आप जानते हैं कभी भी कोई अगर महान शक्ति, महान साम्राज्य के रूप में अगर स्थापित करना चाहते हैं, महान साम्राज्य आप स्थापित करना चाहते हैं, तो आपको सभी पूरे एकजुटता के साथ चलने की जरूरत है, एकता के। और जानते भी एकता में बहुत बड़ा बल होता है। तो ये डियर स्टूडेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट बात थी जो कहीं ना कहीं से औरंगजेब के विचारों में नहीं देखी गई, जो कि पतन के कारणों में एक बनी या मुगल साम्राज्य के पतन के कारणों में वो शीर्ष पर रही हैं। डियर स्टूडेंट्स ये रहे मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न। देखिए अति लघु में आपसे पूछता है दो चार पॉइंट लिख दीजिए, लघु उत्तरी में पूछता है तो आप दस पॉइंट ले लीजिए, दीर्घ उत्तरी में पूछता है तो आप पंद्रह पॉइंट को ले लीजिए और उसमें से दो दो तीन तीन लाइन भरते भी जाइए अंदर। मैंने इस प्रकार से आपको समझाया है कि आप अंदर पॉइंट वाइज भी लिखकर आप उसके अंदर भी चीज़ों को, विचारों को अपने दे सकते हैं। डियर स्टूडेंट्स आज का ये वीडियो आप लोग के लिए थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और मेरा जो व्हाट्सअप नंबर है नौ सौ पचास छः सौ नब्बे दो सौ पचास सात, इसे सेव करके अपने पास ज़रूर रखें और अपने फ्रेंड सर्कल में भी इसे शेयर ज़रूर करें, क्योंकि याद रखिएगा अभी नहीं तो कभी नहीं। और एग्ज़ाम आपके अब नज़दीक धीरे धीरे आ रहा है और अपनी स्टडी को आप लोग बढ़ा दीजिए। और इस चैनल पर शाम को सात बजे, आठ बजे, नौ बजे जो लगभग किसी दिन दो क्लासेज मिलती है, किसी दिन तीन क्लासेज होती हैं, कभी कभी एक एक क्लासेज मिलती है, लेकिन सात आठ नौ बजे के बीच में मिलता है, नोटिफिकेशन आप पर मिल जाता है, मिल जाता है। और मैं आपको ग्रुप में भी उस वीडियो का लिंक शेयर कर देता हूँ, तो आप लोग नियमित रूप से उसे ज़रूर देख लिया करें, क्योंकि यह अब समय है दो से तीन महीने का। यदि अब अपनी तैयारी करेंगे तो क्या मतलब है। चुनाव वगैरह में भी देखिए ज़्यादा इंटरेस्टिंग लेने की आप लोगों की ज़रूरत नहीं है। चुनावी वाले में देख रहे हैं, चुनावी भाई बंधु बहुत हम लोग के हैं जो कि वहाँ पर लगे हुए हैं। आप लोग फिलहाल में अपनी स्टडी पर ध्यान दीजिए, क्योंकि हमारे कुछ डियर स्टूडेंट्स हैं जो कि हमारे नंबर को भी सेव किए, उनके नंबर को भी सेव किए हुए हैं। देख रहे हैं राजनीतिक पार्टियों के कुछ वो लोग अपने अपने पार्टियों में परेशान हैं लोग, तो बेटा ठीक है, यहाँ पर कहा गया मनभेद और मतभेद। तो देखिए अगर आप लोग ऐसे कार्य को करते हैं तो यहाँ पर आप में मनभेद पैदा होता है। मतभेद पैदा रखिए मगर मनभेद मत पैदा करिए। मनभेद का मतलब क्या होता है, आप ये जैसे कोई बीजेपी को सोच रहा है, कोई बसपा को सोच रहा है, कोई सपा को सोच रहा है, कोई कांग्रेस को सोच रहा है, देखें यहाँ बड़ा तनाव की स्थिति पैदा हो जाती है। हम लोग के अपने ही कंट्री में लगने लगता है कि हम लोग कहीं दूसरे विरोधी देश में, मतलब ऐसा लगता है कि ये बॉर्डर उनका हमारा है, वो बॉर्डर उनका है। तो आप ऐसी विचारधाराओं को मत रखिए। और मनभेद और जो मतभेद की बात है तो ये वगैरह इसमें ज़्यादा कोई कहीं पर भी इंटरेस्ट मत लीजिए। कहीं जाने होने को जो जिनका काम है वो राजनीतिक पार्टी अपना करेंगी। आप लोग डियर स्टूडेंट्स अपने स्टडी पर ध्यान दीजिए, क्योंकि याद रखिएगा अभी नहीं तो कभी नहीं। आपका दिन अच्छा रहेगा, आप बेहतर करेंगे, आप एक अगर ऊंचे पद पर चले जाएंगे, बेहतर जगह पर चले जाएंगे, तो आपकी पहचान वैसे ही बहुत बड़े पैमाने पर बन जाएगी और आप लोग फिर किसी के यहाँ बैठने उठने, ये आपने खुद प्रतिभा जब बन आपके अंदर आएगा, जब उस योग्यता के आप बनेंगे तो। लेकिन आप लोगों को अभी जो है वो स्टडी की ज़रूरत है, अध्ययन की ज़रूरत है। तो अपने अध्ययन के समय को बढ़ा लो बेटा। दिन में भी आप लोग पढ़िए, शाम में भी पढ़िए, रात में भी पढ़िए, सुबह जब भी टाइम मिले आप लोग अपनी स्टडी पर ज़्यादा समय दीजिए, क्योंकि दो से तीन महीने का समय अब बचा है। देख रहे हैं विद्यालय भी आपके नियमित खुल रहे हैं और प्री बोर्ड हो रहा है आप लोगों के मैक्सिमम विद्यालयों में स्टार्ट भी हो गए हैं और आपका जल्दी टाइम टेबल भी आएगा, उसके लिए आप निश्चिंत रहिए, लेकिन आप अपनी तैयारी को रखिए, जल्दी आपका बोर्ड एग्जामिनेशन का भी टाइम टेबल आ जाएगा। तो डियर स्टूडेंट्स, मिलते हैं हम लोग अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।